ओम नमो भगवते वासुदेवाय। वरुथिनी एकादशी वैशाख महीने के कृष्ण पक्ष की एकादशी है। इस दिन पवित्र नदी के जल में स्नान करने के बाद श्री हरि की पूजा अर्चना करनी चाहिए और उपवास भी रखना चाहिए। धार्मिक मान्यता है कि एकादशी का व्रत करने से व्यक्ति के सारे पाप धुल जाते हैं। सभी दुख, दर्द और दरिद्रता से मुक्ति पाने के लिए वरुथिनी एकादशी के दिन भगवान श्री हरि के वराह रूप की पूजा आराधना करनी चाहिए। आपको बताते हैं साल 2024 में वरुथिनी एकादशी कब है, पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है और एकादशी और द्वादशी तिथि कब कब है। साथ ही आप जानेंगे हरिवासर का समय कब समाप्त होगा और व्रत पारण का शुभ मुहूर्त कब से कब तक रहेगा। इस बार 4 मई शनिवार के दिन एकादशी है। सभी गृहस्थजन या वैष्णव संप्रदाय के लोग केवल इसी एक दिन उपवास रखेंगे और एक दिन पहले दशमी तिथि के नियमों का पालन किया जाएगा। एक दिन पहले तुलसी पत्र तोड़कर रख लिए जाएंगे और शुद्ध सात्विक भोजन करना चाहिए। एकादशी की तिथि प्रारंभ होगी 3 मई शुक्रवार की रात ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट से और समाप्त होगी 4 मई शनिवार की रात आठ बजकर उनतालीस मिनट पर। एकादशी के दिन भगवान विष्णु को भूले से भी अक्षत अर्पित नहीं करनी चाहिए और इस दिन बिना तुलसी जी की पूजा के या भगवान को भोग में बिना तुलसी पत्र के भगवान का भोग अधूरा माना जाता है। द्वादशी तिथि प्रारंभ होगी 4 मई शनिवार की रात आठ बजकर चालीस मिनट से, जिसकी समाप्ति होगी 5 मई रविवार की शाम पाँच बजकर बयालीस मिनट पर। ऐसे में हो सकता है आपके मन में एक प्रश्न हो कि रविवार के दिन व्रत का पारण किया जाएगा तो ऐसे में तुलसी जी में जल अर्पित करें या ना करें। तो देखिए, लगातार यदि 2 दिन तक तुलसी जी में जल अर्पित नहीं किया जाता है तो इससे तुलसी जी मुरझा जाती हैं और जिसका भी दोष लगता है। इसलिए आप रविवार के दिन व्रत का पारण करने से पहले तुलसी जी में जल जरूर अर्पित करें। एकादशी व्रत के दिन यानी 4 मई शनिवार को सूर्योदय का समय रहेगा सुबह पाँच बजकर पचपन मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम छह बजकर इक्यावन मिनट पर। ब्रह्म मुहूर्त सुबह चार बजकर उन्नीस मिनट से पाँच बजकर सात मिनट तक रहेगा। अमृत काल दोपहर दो बजकर सैंतालीस मिनट से चार बजकर पंद्रह मिनट तक रहेगा और अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट से दोपहर बारह बजकर उनचास मिनट तक रहेगा। वैसे तो ब्रह्म मुहूर्त का समय सुबह पूजा पाठ करने के लिए, स्नान ध्यान करने के लिए उत्तम होता है। इसके अलावा आप अभिजीत मुहूर्त में भी भगवान श्री हरि की आराधना कर सकते हैं। राहु काल का समय सुबह 9 से साढ़े दस बजे तक रहेगा। 5 मई रविवार यानी कि व्रत के पारण वाले दिन सूर्योदय होगा सुबह पाँच बजकर चौवन मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम छह बजकर बावन मिनट पर। व्रत का पारण हमेशा सुबह सूर्योदय के बाद ही करना चाहिए।
ब्रह्म मुहूर्त सुबह चार बजकर अठारह मिनट से लेकर पाँच बजकर छह मिनट तक रहेगा। अमृत काल दोपहर तीन बजकर पचपन मिनट से पाँच बजकर दो मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट से बारह बजकर उनचास मिनट तक रहेगा। आप द्वादशी तिथि को वैसे तो पारण करने से पहले दान की सामग्री अवश्य दे दें। यदि ऐसा संभव ना हो पाया हो तो अमृत काल में या अभिजीत मुहूर्त में भी आप दान कर सकते हैं। राहु काल दोपहर साढ़े चार बजे से लेकर शाम छह बजे तक रहेगा। अब जानिए हरिवासर का समय कब समाप्त होगा और एकादशी उपवास खोलने का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। जैसे ही द्वादशी तिथि प्रारंभ होती है उसी के साथ हरिवासर का समय भी शुरू हो जाता है, जो कि पाँच मई रविवार की सुबह तीन बजे तक समाप्त होगा। हरिवासर का समय समाप्त होने के बाद ही हमेशा अपना उपवास खोलना चाहिए, क्योंकि ऐसी मान्यता है कि हरिवासर के समय यदि उपवास खोला जाता है तो वह उपवास अधूरा रहता है। और उपवास खोलने का यानी व्रत पारण करने का शुभ मुहूर्त रहेगा पाँच मई रविवार को सुबह पाँच बजकर पचपन मिनट से लेकर आठ बजकर पचास मिनट तक का। इसी शुभ मुहूर्त में आप अपना उपवास खोल सकते हैं। उपवास खोलते समय तुलसी पत्र का सेवन अवश्य करें। इस दिन चावल का सेवन करना या चावल का भोग लगाना अत्यंत शुभ रहता है। ये थी आज की वीडियो। व्रत की कथा भी हमारे चैनल पर सुनाई जाएगी, अगर हो सके तो आप कथा भी जरूर सुनिएगा।